सब्सक्राइब कर दो हमारे रिट्यूब चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बेल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए सबस्सक्राइब को लेकर बहुत सय रिट्यूब चैनल जीपीयर समस्टाइब सायज है है बहुत सब्सक्राइब को यह कोश्चिंग को इसी वीडियो में दूँगा बड़ वीडियो को स्टाट करने इस फ़ाइब करेगा अब आपकी सब्सक्राइब करेगा अब किसी भी कोश्चिंग की फोटो को क्लिक करो क्रॉप करो और सेंड कर दो वीडियो सेकिंड के अंदर आपको वीडियो फॉर्मेंट के अंदर सॉलूशन मिल जाएगा यह एप सब्सक्राइब के लिए तो अभी सब्सक्राइब को डाउलोड करो तो आप सभी ने तो कोश्चिंग पूछे उन सभी का एक ही सिंपल आंसवर है कि अगर आपके रिजल्ट के अंदर कंपार्टमेंट लिखा है तो अगर सेंप नहीं लिखा है तो उसका मतलब है कि आपको यह पूरा साल वापस रिपीट करना पड़ेगा बहुस सेशन को कोश्चन होते है कि सर मेरे को बर्टिकलो इस सब्जेक्ट में आर्टि लिखा तो उसी को repeat करना है सारे subject को तो guys मैं को simple words में बता जता हूँ कि अगर आपके result में essence से repeat लिखा है तो उसका मतलब fail है मतलब आपको पूरे सारे subject को class 12 को पूरी को वापस repeat करना पड़ेगा और guys करियों कि result के अंदर past लिखा है compartment नहीं देना वैसे जरूरी नहीं compartment exam देना अगर आपके result के अंदर COMP compartment नहीं लिखावा तो guys totally overall आपको बता दो कि compartment उन्हीं student को देना है जिनके result के अंदर COMP लिखावा है जिनके result के अंदर COMP नहीं लिखावा उनको compartment exam नहीं देना और जिनके रिजल्ट के ने लिखावा एसेंस से लिपीड मत तो फेल होगे उनको वापस क्लास 12 करनी पड़ेगी इस साल गाइद कंपार्टमेंट वाले केंड़ेट भी उदास मत हो और जो फेल होगे वो भी उदास मत हो गाइद लाइफ ने एक और मौका दिया है तो इस बार मैनत अच्छी तरिके से करना और इस बार रिजल्ट बहुत अच्छा लेकर आना तो गाइद इस वीडियो में इतनी अगर गाइद आपके फ्रेंट्स की भी कंपार्टमेंट एक्जाम या फिर एसेंस से रिपीट तैसी प्रॉब्लम हो रही तो अपने फ्रेंट्स से वीडियो जुरू शेये करना और अगर आप कोई वीडियो में कोई भी कंफीजन स्क्रीन पर कंटेक्ट नंबर दे रहे हैं तो दोस्ते वीडियो में इतनी अपने फ्रेंट्स वीडियो में तब तक आप से गर पिरो सेव रहो